और अब आपको जार्खन के उसकाले क्याश कांट से अपडेट करते हैं जहां अब तक के इतिहास में देश में भ्रष्टाचार के खिलाफ आक्शन देशार जांच एजनसी एडी ने किसी एक ठिकाने से अब तक समसे ज्यादा क्याश बरामद किया है चारखन के ग्रामीर विकास मंत्री आलमगीर आलम के पीएस संजीव दयाल के नौकर जहांगीर आलम के घर और पीएस के दूसरे करीबी के ठिकाने से अब तक एडी 36 घंडे के भीतर 37 करोड से ज्यादा क्याश बरामद कर चुकी है जिसमें अकेले नौकर जहांगीर के घर से ही 35 करोड रुपए क्याश बरामद किया गया है आज एडी को मंत्री के पीए के नौकर के नाम से जिस्टरड एक स्यूबी भी मिली है आज इस मामले में सवा 2 करोड का और काला धन बरामद हुआ है जो मंत्री के पीए के चरीबी ठेकेदार के ठीकाने से मिला तो 2019 में जेई सुरेश बर्मा को 10 हजार की घूस लेते पकड़ा गया था अब 10 हजार की घूस से 30 करोड तक के करप्शन का पूरा मामला आप अपनी आखों के सामने देख रहे हैं नोटों की गड़िया ही गड़िया यहाँ पर कैसे बरामद हो रही है ED ने चेताया था अपनी तरफ से चिठिया कई दी गई थी भेजी गई थी लेकिन वो गुम्नान जो चिठिया रही वो भी उस कैश के धेर के बीच से बरामद हो गए ED ने आगाह किया लेकिन ED के बताने के बावजूद करप्शन होता रहा इसका सीधा मतलब ये रहा कि मिली भगत कहीं न कहीं वहाँ पर रही मुख्य भी अन्ता जो रहे उनसे जुड़ा देखें ये पूरा किस तरीके से मामला है 2023 में विरेंद राम के 20 से अधिक ठिकानों पर ED ने चापा मारा विरेंद राम ने ED को विभाग में ठेके के बदले कमिशन का खेल बताया श्रिया चेटर जी इस समय इसी मामले पर और जानकारी के साथ हमारे साथ जुड़ रही है श्रिया क्या ये जो अभी तक रेड थी वो पूरी हो चुकी है जितना पैसा अभी तक बरामद हुआ है क्या हम समझें ये पूर्ण है या आगे अभी और ये मामला और आगे खुल सकता है और गड़िया और नोट बरामद हो सकते है देखिए बिलकुल ये अभी तक हम कह सकते हैं कि कुल मिला के अप्रॉक्सिमिटली 38 करोर रुपए इंफोस्मेंट डिरेक्टरिट जारकन के टीम ने बरामद की है सिर्फ एक लोकेशन पे नहीं कई लोकेशन पे इंफोस्मेंट डिरेक्टरिट ने चापे मारे थे ये जो पूरी इंफेस्टिगेशन है ये पिछले साल जब एक सीनियर इंजिनियर जारकन के रूरल डिपार्टमेंट से गिरिफतार हुए थे विरिंदर राम बस दस हजार रुपे की ब्राइबरी के केस में उनसे जब पूछताज की थी इडी ने तब उनके थूरू ये खुलासा हुआ कि कैसे रूरल डिपार्टमेंट में कुछ ऐसे लोग है जो कॉंट्राक्टर्स के साथ मिलके कमिशन कमा रहे हैं और ऐसे करप्शन का एक नेक्सेस चला रहे है इस मुद्धे पे जब जाज शुरू की तब इंटेलिजन्स ग्यादर करने के बाद आलमगीर आलम जो की रूरल डेवर्लप्मेंट मिनिस्टर है जारकन के उनके जो पी एसे संजीव लाल उनके घर पे चापे मारी की और उनके घर के लोकेशन से सिर्फ 38 करोर रुपे बरामत हुए हम कह सकते हैं कि हाली में अगर ये पूरे इंवेस्टिकेशन जब चल रहा है ये बिल्कुल पॉसिबल है कि एंफोस्मेंट डिरेक्टरिट आलमगीर आलम से भी पूछताच करे अगर हम जारकन की पॉलिटिक्स में बात करें तो वो बहुत खास माने जाते हिमन सोरेन और हिमन सोरेन कैंप के जब हिमन सोरेन गिरतार हुए तो आलमगीर आलम एक लोते वो शक्त से कॉंग्रेस से जो लगातार उनके साथ थे क्राइसिस हैंडल कर रहे थे तो ये पूरा जो जाच है इसके जरी हम ये भी कह सकते हैं कि एक तरीफ के से फिर से जो जारकन की गवर्मेंट है उनके तरफ खत्रा नजरा रहा है एडी की जो जाच है वो आगे भी बढ़ेगी और अब मोस्ट लाइकली हमने कह सकते हैं कि इस पूरे इंवेस्टिगेशन में आलमगीर आलम से भी एंफोस्मेंट डिरेक्टर पूछताज कर सकती है लेकिन जब आलमगीर आलम से मीडिया ने सवाल पूछा था श्रया तब हमने देखा था कि किस तरीके से वो इस बात को अपने पीएस पर पूरी तरीके से डाल रहेंगे और भी मंत्रियों के साथ रह चुक है औ केवल पीए और उनके नौकर का ये मामला दिख रहा है जिरो इनकी और उनके अधार पे E.D. ने पूरी इंवेस्टिगेशन चलाए क्या आलमगीर आलम को पूछताच करेगी या नहीं E.D. ये उनकी इंवेस्टिगेशन पे जरूर डिपेंड करती है लेकिन क्यूंकि वो रूरल डिपार्टमेंट में मिनिस्टर है वहाँ के जो कारिक जो पूरा काम है उसके भी उनकी निगरानी में ही होती है तो ये जायज है कि बिल्कुल पॉसिबल है कि आलमगीर आलम से भी पूछताच की जा सकती है लेकिन फिलहाल उन्होंने आलमगीर आलम से भी जब पूछा गया तो उन्होंने ये कहा था कि प्रोब अभी चल रही है तो इस पे टिपनी करना सही नहीं होगा तो enforcement directorate का एक तरीके का cash haul जो अब तक इस विशय में मिला है वो 38 करोड है कुछ अन्य जगाव पे भी छापे मारी चली है हो सकता है यह आखरा आगे बढ़ भी जाए बहुत शुक्रिया श्रेयर चटर जी इस पूरी जानकारी के लिए तो देखिए कैसे नोटों का पहाड यहाँ पर बरामद होता जा रहा है और काररवाई पूरी जारी है हम आपको यह पूरी रिपोर्ट दिखाते हैं जो एडी की काररवाई से जुड़ी है और यह जो नोट ही नोट बरामद होए जा रहे हैं उसको आप भी देखिए आने वाले के घर में 30 करोड रुपाई कायश हो सकते हैं यह पैसे यहाँ तक कैसे पहुंचे इसलिए आपको आज आज तक संबार्ताता मुनीश पांडे की एक्स्क्लूजिव दस्तक देती खबर देखने जरूरी है मुनीश पांडे के एक्स्क्लूजिव खाबर ये है कि पिछले साल ये इडी ने जरूर्खंड सरकार को ग्रामिण विकास विभाग में होते करप्शन पर सावधान किया मुख्या भ्यंता विरेंद्र राम से हुई पुछतांच के आधार पर जरूर्खंड सरकार को ग्रामिण विकास विभाग में होते भैष्टाचार पर अफायार दर्च करने को कहा आज तक के पास मौजूद यही वो एक्स्क्लूजिव दस्तावेज जो गवाही देते हैं कि घष्टाचार रोकने के नाम पर उसे और बढ़ाने और बचाने की कोशिट जार्खंड में जेमें कॉंग्रेस सरकार ने की क्योंकि एडी ने माई 2023 यानी पिछले साल ही चीफ सेक्रेटरी को चिठी बेजी इसमें लिखा गया कि मुख्यभ्यंत्या विरेंदर राम ने पूछताच में बताया है कि टेंडर दिलाने में तीन फीस दित्तक के कमीशन का खेल चल रहा है जब उसकी गिरफतारी एडी ने कीती तो उसका बयाहन दर्च किया उसने बयान में कहा कि जो मैंने इसे अपने रिश्वत पकड़ी हुई है एक महिने के अंदर में एडी के पास में रिपोर्ट था कि कई ऐसे अधिकारी है जो ब्रस्टाचार में लिप्ट है जो टेंडर आता था ग्रामीड विकास मंत्रालाय में उसमें से तीन परसंट से जादा का कमिशन है वो बड़े अधिकारियों तक जाता था और पॉइंट तीन परसंट ही जो उस वक्त के चीफ इंजेनर थे उनको बिलता था लेकिन जिस चिफ्टी को पढ़कर गामीड विकास मंत्री से लेकर जारखंड सरकार तक को एक्षन लेना था आरोप है कि उसकी जगह उसी चिफ्टी से भष्टाचारियों को अलर्ट कर दिया गया उस चिफ्टी को उन ब्रष्ट अधिकारियों तक कथी तुरूप से पहुचाये गया और उनसे यह कहा गया कि अब आप ब्रष्टाचार का नया तरीका डूढ़िए और नय तरीके में यह डूढ़ा गया कि पैसा अपनी जगह रखने के जगह अपने किसी करीबी या भरोस से बचने के लिए ही पैसा मंत्री के पीए के नौकर की घर तक दावा है पहुचाये गया लेकिन भष्टाचारियों के इस ठिकाने तक भी एडी के अफस्तर पहुच गए और देश में एक बार फिर करोणों रुपाय का काला धन परामत हुआ है